कि मेरी एजुकेशन जरूर गवर्मेंट इस्कूल के अंदर हुई है और हिंदी माध्यम का विद्यार्ती रहा हूँ और ABCDB हो छटी कलास के अंदर हो पहली बार सीखी थी लेकिन मैंने उन विद्यार्तियों को चुनोती पेश की थी और उन चुनोती को मैंने हर जगे पर है उसको परमानित भी किया है मैंने मेरे जीवन की जो सबसे पहले शुरुवात की थी वो पटवारी से की थी सबसे पहले मैं हो पटवारी लगा था उसके बाद मैं हो ग्राम सेउक लगा था उसके बाद मैं थर्ड ग्रेड टीचर था उसके बाद मैं सेगंड ग्रेड टीचर था, फिर Assistant Jailer मैं RPC Top की थी, फिर हु इस्कूल लेक्चरर था, फिर इसी स्कूल के अंदर, जिस स्कूल के अंदर, आज मैं आपसे मुखातिप हो रहा हूं, इसी स्कूल के अंदर मैंने एक एक एक्जाम दिया था Assistant Commandant का, उसमें मैं हो सेलेक्ट हुआ था और उसके बाद मैं कॉलेज लेक्षरर भी मैं हो रहा था और फिर आरेस 2012 के अंदर 108 भी मेरी हो मेरिट आई थी तो उसके मैं वर्टमान में हो राजस्तान तैसिलदार सेवा के अंदर हूँ और वहाँ पर भी मैं एक आपको बात बताऊंगा देखे इस्वर अपने से क्या चाता है कब चाता है कि अपने को जीवन में कभी भी उदास नहीं होना ची आरेस के अंदर मेरी 108 ही मेरिट थी और उसके अंदर मेरे को DSP मिल रहा था लेकिन दुरभाईग्य ऐसा रहा कि मैं हो फस्ट वेटिंग में रह गया थोड़ा सार मु और देखिए दोस्तों मेनेज करने का क्या बेनिपिट मिला कि जो DSP बनना था वो D आगे से हट गया और मैं SP बन गया बात ये है कि अपन जीवन गंदर चाहते क्या है अपने आपको कितना डिवोट कर पाते हैं तो आज मुझे है वो IS कंदर 117 मेरिट है वो मिली और मैं जनरल किटेगरी से हो बिलोंग करता हूँ तो मुझे IPS मिला मैं यहाँ पर रुका नहीं हूँ मैं वापस त्यारी कर रहा हूँ और इस बार मुझे आसा है कि हिंदी माज़ियम गंदर IS में किसी की अभी तक फ़र्ष्ट मेरिट नहीं आई है और मेरी ये पूरी की तमन्ना है कि कम से कम मैं उस इस्तान तक है वो पहुंचो कि जीवन आपको शिरफ कहा जाता है कि 14 लाख योनियों के बाद में एक बार आदमी को जीवन मिलता है तो बहुती सांदार आप लोगों को है वो जीवन मिला है इस जीवन को आप इंजोई कीजिए कभी भी घमंड मत कीजिए चाहे आप जीवन में कुछ भी बन जाओ गोली रहान साहिती अगले साल इतनी संख्या माना कि इस सब माला ही कम पड़ जाए स्ब्सक्राइल कि से इतनी संख्या में यहां पर आणना और तब इनको रियल खुसी होगी स्कॉचिंग संस्तान को पुनहें मैं एक बार है विस कोचिंग संस्तान को बहुत बहुत दिन्यवा देता हूँ हमेशा दिमाग में एक बार ध्यान रखिएगा कि मुझे किसी मेगजीन के कवर पेज प्याना है मुझे भी जिवन में उसी दिन खुशी होई कि इस बार जब पीडी के उपर सब जगह पर मुझे कवर पेज पर है वो जगह मिली ऐसी चीज हमेशा ध्यान रखना कि मुझे क्रोनिकल पीडी सब जगह कवर पेज पर मिला और आज क्रोनिकल पे प्रेम सुख डेलू के नाम से या यूटूब के उपर आने एक वीडियो चलते हैं तो मुझे बहुत खुशी होती है आप पी अपने जिवन में ऐसे टार्गेट रखना और हमेशा युवाओं को है वो प्रेरना देते रहना कभी सेलेक्चन होने के बाद में ये मत कहना कि एकजाम बड़ा आर्ड है हमेशा ये कहना भो दीजी है और यदि मैं कर सकता हूँ तो आप भी एकजाम है वो कर सकते हो एक बार पुने है आप सबी लोगों को है वो पार चलो आप सब्सक्राइब कर सकते है वो